आप लोगों को पता होगा कि computer जो है वो ज़ीरो और वन के ऊपर यानी कि Binary Number के ऊपर वर्क करता है। अब ये क्यों करता है ये किसी को नहीं मालूम होगा। मैं आपको आज इस वीडियो में यही बताने जा रहा हूँ कि ज़ीरो और वन के ऊपर computer क्यों वर्क करता है। हाय एवरीवन, आप देख रहे हैं AR Network. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए। आज मैं पूरी वीडियो में यही बताऊंगा कि ज़ीरो और वन के ऊपर computer हमारा वर्क क्यों करता है। बात करते हैं कि computer हमारा ज़ीरो और वन के ऊपर क्यों वर्क करता है। देखिए, ज़ीरो और वन का मतलब है कि ये Binary number system है। अब Binary number system के आपको पता है कि जो बेस होता है वो टू होता है और इसमें जो नंबर होते हैं वो ज़ीरो और वन होते हैं, ये आप सबको मालूम है। इसको समझने से पहले आपको माइक्रो प्रोसेसर या फिर सीपीयू के बारे में समझना पड़ेगा। देखिए, माइक्रो प्रोसेसर एक बहुत ही छोटी सी चिप होती है computer के अंदर, जिस पर हमारा computer पूरा का पूरा वर्क करता है। देखिए, जैसे ट्रांजिस्टर्स होते हैं उसमें ज़ीरो का मतलब ऑफ होता है और वन का मतलब ऑन होता है। जैसे अगर किसी भी सर्किट में से या किसी भी ट्रांजिस्टर में से अगर करंट पास हो रहा है तो उसका मतलब ये है कि वो वन कंडीशन शो कर रहा है, और अगर नहीं हो रहा है इसका मतलब है कि ज़ीरो, ज़ीरो का मतलब है करंट पास नहीं कर रहा है, तो हमारा जो बल्ब है वो नहीं जल पाएगा। तो इसी तरह से हमारा computer जो है वो ज़ीरो और वन के ऊपर काम करता है। देखिए, किसी भी चीज़ की दो कंडीशन होती है, एक होती है ट्रू और एक होती है फॉल्स। वो ट्रू वाली हमारी वन कंडीशन होती है जिसको हम वन नंबर कहते हैं, और फॉल्स वाली हमारी ज़ीरो कंडीशन होती है जिसको हम ज़ीरो नंबर कहते हैं। तो ट्रांजिस्टर जब ऑफ होता है तो उसको ज़ीरो कहते हैं और जब ऑन होता है तो उसको हम वन के नाम से रुसवा किया गया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो हमारा ज़ीरो और वन का कॉन्सेप्ट है ये कहाँ से आया और किसके ऊपर वर्क करता है। देखिए, ये I S A model के ऊपर वर्क करता है जो कि इंस्ट्रक्शन सेट आर्किटेक्चर होता है। देखिए, ये जो I S A model होता है ये binary कोड के अंदर सी पी यू के अंदर इंप्लीमेंट किया गया है। I S A model जो है उसको ज़ीरो और वन के अंदर रखा गया है और सी पी यू के अंदर उसको इम्प्लीमेंट किया गया है। तो computer को या फिर उसके माइक्रो प्रोसेसर को या फिर सी पी यू को इस तरीके से डिज़ाइन करा गया है कि वो ज़ीरो और वन की लैंग्वेज समझे। ज़ीरो का मतलब होता है ऑफ और वन का मतलब होता है ऑन। हम ज़ीरो को फॉल्स भी कहते हैं और वन को हम ट्रू भी कहते हैं। अब आपको पता है कि सीपीयू के अंदर थ्री चीज़ें होती हैं, ए एल यू, सी यू और मेमोरी यूनिट। ए एल यू क्या होता है? Arithmetic logical unit. Arithmetic logical unit का मतलब होता है कि जितनी भी लॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे calculation, plus minus, multiplication, division, ये सब ए एल यू करेगा। जो सी यू है वो कंट्रोल करेगा पूरे पूरे सिस्टम को, मेमोरी मेमोरी स्टोर करेगा। तो इसी तरीके से हमारा जो ट्रांजिस्टर्स होते हैं वो भी स्टोर करते हैं, और अगर कोई चीज़ ट्रू होती है तो उसको वन शो करता है वो, और अगर कोई चीज़ फॉल्स होती है तो उसको वो ज़ीरो शो करता है।
जैसे मान लीजिए पहले ज़माने में जो लड़ाइयाँ होती थी, जो आर्मी फोर्स होती थी, वो इंस्ट्रक्शन कैसे देती थी, जो रात में लड़ाइयाँ होती थी, अपने एक दूसरे सैनिक को इंस्ट्रक्शन वो ऐसे देती थी कि अगर मैं टॉर्च जो है वो दो बार जलाऊं, दो बार जला के बंद कर दूं तो इसका मतलब ये है कि फायरिंग कर दो, या इसका मतलब ये है कि छुप जाओ, ठीक है। तो इस तरीके से कोडिंग लैंग्वेज होती थी उनकी कि अगर मैं लाइट को, टॉर्च की लाइट को दो बार जलाऊं तो ये इसका मतलब ये है, अगर तीन बार जला के बुझा दूं तो इसका मतलब ये है। तो जैसे वहाँ पर उस फाइट में उसका मतलब वो था, वैसे ही यहाँ पर हमारे सीपीयू के अंदर जो लॉजिकल ऑपरेटर्स होते हैं, जिसको हम बुलियन एल्जेब्रा कहते हैं, जो क्योंकि हमारा देखिए computer जो है वो एक डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक है। जब आप डिज-, आप हायर क्लासेस में जाओगे, जब आप इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ोगे, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स एक सब्जेक्ट होता है, जब आप उसको पढ़ोगे तब आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स एक सब्जेक्ट होता है जो कि डील करता है ज़ीरो और वन से। लॉजिक गेट्स आप वहाँ पे पढ़ोगे, वहाँ पे आपको एक, अ, ब्रेड, एक बोर्ड दिया जाएगा जिसको हम, अ, आई थिंक, अ, ब्रेड बोर्ड कहते हैं, ठीक है। तो वो आपको दिया जाएगा, उसमें आपको सर्किट मिलाना होंगे, अ, वायर्स मिलाना होंगी और आपको चेक करना होगा ज़ीरो और वन की कंडीशन को। आपने लॉजिक गेट्स पढ़े होंगे, आई थिंक एंड और नॉट, ये सब गेट पढ़े होंगे। तो ये सब गेट जो होते हैं वही computer उसके ऊपर वर्क करता है, ज़ीरो और वन के ऊपर। देखिए computer हमारी कोई भी लैंग्वेज समझ नहीं पाएगा, ना इंग्लिश ना हिंदी या कोई और सी लैंग्वेज भी वो समझ नहीं पाएगा। तो उसको समझाने के लिए हमें ज़ीरो और वन की मदद चाहिए होती है। जो ज़ीरो और वन होता है वो ऑन और ऑफ की कंडीशन होती है, ऑन और ऑफ की कंडीशन। जो ज़ीरो और वन होता है वो लो लेवल लैंग्वेज होती है। तो हमें हमारी लैंग्वेज जो होती है वो हाई लेवल लैंग्वेज होती है। तो हमें हमारी हाई लेवल लैंग्वेज को समझाने के लिए computer को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्जन करना पड़ता है, और वो कन्वर्जन कौन करता है, वो कंपाइलर करते हैं, ठीक है। तो हम computer सिर्फ लो लेवल लैंग्वेज समझता है, ज़ीरो और वन की लैंग्वेज, जिसको हम binary लैंग्वेज भी कहते हैं। तो आप समझ गए ना कि अगर कोई चीज़ ट्रू होगी इसका मतलब है कि वन, और अगर कोई चीज़ फॉल्स होगी इसका मतलब है कि ज़ीरो, या फिर ऑन या फिर ऑफ, ठीक है। इस चीज़ को आप अपने दिमाग में बिठा लेना। जो मैंने ट्रांजिस्टर का केस आपको बताया है वही ट्रांजिस्टर का केस और जो सीपीयू के अंदर उसको इम्प्लीमेंट करते हैं इस वे में कि वो ज़ीरो और वन की लैंग्वेज समझे। आपको अभी ये थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा, बट जब आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ लोगे तब आपको ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही ईजी लगेगा। तो पहले आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स समझो, उसके बाद आप computer के अंदर बेस में जा सकते हो, डीप में जा सकते हो कि computer क्यों समझता है ज़ीरो और वन की लैंग्वेज, binary लैंग्वेज और लैंग्वेज क्यों नहीं समझ पाता है। आई होप आपको थोड़े बहुत समझ में आ गया होगा माइक्रो स्विचेस के बारे में जो मैंने माइक्रो प्रोसेसर बताया, वो अगर आपको समझ में आए होंगे तो अच्छी बात है, अगर नहीं आए होंगे तो भी मैं आपको दूसरी किसी वीडियो में कभी और बता दूंगा। वैसे मैंने काफ़ी ज़्यादा डीप नॉलेज इस वीडियो में आपको दे दी है, आप इसको रिपीट पे एक बार और देखिए, समझ में आपको आ जाएगा।
आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। मिलता हूँ मैं आपसे एक जल्द ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching this video and hit like and subscribe to our channel AR network.